नमस्कार दोस्तों, VK24 study zone के यूट्यूब चैनल पे आप सभी लोग का स्वागत है। तो दोस्तों ये है 9 सितंबर 2018 का जो है पेपर और ये है हिंदुस्तान का पेपर। इसमें जो है आप लोग के लिए जो अभी हाल ही में 68,500 पदों पे जो है शिक्षक भर्ती की जो रिजल्ट घोषित हुआ था उससे संबंधित न्यूज़ है कि इसमें कितने बड़े पैमाने पर गड़बड़ी हुई और जिसके कारण कई अधिकारियों को इसमें सस्पेंड किया गया, कई अधिकारियों को हटा दिया गया। तो 13 अगस्त 2018 को ये रिजल्ट घोषित हुआ था और इसमें जो है काफ़ी धांधली हुई थी, काफ़ी आरोप लगे थे, जिसके कारण जो है परीक्षा नियामक प्राधिकारी सुधा सिंह को सस्पेंड कर दिया गया है और उत्तर प्रदेश बेसिक शिक्षा परिषद संजय सिन्हा और रजिस्ट्रार विभागीय जांच जीवेंद्र सिंह ऐरी को हटा दिया गया है। बहुत ज़्यादा यहाँ पर जो है बवाल हुआ था। 68,500 पदों पर ये भर्ती हुई थी, जिसमें कि 41,556 अभ्यर्थी चयनित हुए थे और रिजल्ट निकलने के बाद से यह लिखित परीक्षा सवालों के घेरे में थी और इसमें मुख्य रूप से 3 गड़बड़ियां सामने आई थी, जिसमें से पहली गड़बड़ी तो यही थी कि हाईकोर्ट में जो है एक अभ्यर्थी की कॉपी बदलने का मामला सामने आया था। सेकंड था कि अधिकारियों ने आरक्षण की अनदेखी करते हुए सफल अभ्यर्थियों में से 6000 अभ्यर्थियों को बाहर कर दिया था। हालांकि बाद में इनको जो है सीटें आवंटित कर दी गई थी, जिले आवंटित कर दिए गए थे। थर्ड वाला कि मुख्यमंत्री द्वारा नियुक्ति पत्र बांटने के बाद ऐसे 23 ऐसे अभ्यर्थियों का मामला सामने आया जो लिखित परीक्षा में पास नहीं हुए थे, लेकिन शिक्षक भर्ती में जिले आवंटित कर दिए गए थे। बाद में ऐसे अभ्यर्थियों को का नियुक्ति पत्र रोकने के आदेश जारी किए गए। तो यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे धांधली कितनी बड़ी पैमाने पर इसमें हुई थी। तो उसी के लिए एक जांच कमेटी बनाई गई है जो जांच करती रहेगी। जैसा कि उत्तर प्रदेश की अधिकतर जो वैकेंसी निकलती है, भर्तियाँ होती हैं, उन सभी में जो है वही हमेशा का नाटक जो है यहाँ का चलता रहता है। सरकार कोई भी हो, परीक्षार्थियों के बारे में कोई नहीं सोचता, ठीक है। तो एक ये न्यूज़ थी आप लोगों के लिए, मुझे लगा कि आप लोग को देनी चाहिए, क्योंकि काफ़ी लोगों को जो है इसके बारे में पता नहीं चल पाता है, क्योंकि जो लखनऊ के पेपर में ये चीज़ आई है, ठीक है। काफ़ी लोकल पेपर जो जैसा अगर आप इलाहाबाद के रहते हैं या फिर कहीं और रहते हैं तो इस तरह की न्यूज़ कई बार जो है नहीं आ पाती है या फिर देर में आती है। तो अगर आपने भी नहीं सुनी है तो एक छोटी सी न्यूज़ थी, ठीक है। तो बस मैं आप लोगों तक ये पहुँचाना चाहता था। अगर आपके साथ भी कुछ इसी तरीके की कोई चीज़ हुई है तो आप कमेंट करके हमें बता सकते हैं। Thank you so much इस वीडियो को देखने के लिए।